नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अंकुर और एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर अभी तक आपका Driving Licence नहीं बना है और आप Driving Licence बनवाना चाहते हैं तो आप केवल आधार कार्ड से ही अपना Driving Licence खुद ही बना सकते हैं, वो भी बिना RTO जाए। तो आज हम जानने वाले हैं कि उसके लिए आप कैसे एप्लीकेशन कर सकते हैं। उसके लिए आपको इसकी वेबसाइट पर आ जाना है parivahan dot G O V dot in, और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से क्लिक करके वेबसाइट पर आ सकते हैं। उसके बाद आपको ड्राइवर्स learner लाइसेंस पर देखिए यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर ये आपसे आपका स्टेट पूछ रहा है। बहुत सारे स्टेट में ये सर्विस स्टार्ट हो चुकी है। तो जो भी आपका स्टेट है, जैसे हमारे यहाँ पर मध्य प्रदेश है, तो यहाँ पर हम मध्य प्रदेश सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद देखिए आपको यहाँ पर ले आएगा ये। यहाँ पर देखिए फर्स्ट में लिखा हुआ है Apply For Learning Licence, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ सिंपल से स्टेप यहाँ पर आपको फॉलो करके एप्लीकेशन कंप्लीट करना है। तो उसके लिए यहाँ पर हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ नीचे लिखा हुआ है applicant does not have driving licence, आपके पास Driving Licence ना हो, और यहाँ पर आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने दो ऑप्शन यहाँ पर आ चुके हैं, submit by Aadhaar authentication, submit without Aadhaar authentication. तो इसमें क्या अंतर है, अगर आप आधार ऑथेंटिकेशन से करते हैं तो आपको RTO जाने की ज़रूरत नहीं है, जैसा कि मैंने आपको बताया है। बट अगर आपके आधार कार्ड में नंबर लिंक नहीं है तो आप submit without Aadhaar authentication click करेंगे, बट उस कंडीशन में आपको अपना जो एप्लीकेशन होगा उसका वेरिफिकेशन के लिए RTO जाना पड़ेगा। बट इस कंडीशन में भी इसका टेस्ट आप घर से ही दे सकते हैं। तो चलिए हम आधार ऑथेंटिकेशन पर क्लिक करने के बाद सबमिट करते हैं और यहाँ पर देखिए आपको अपना आधार कार्ड नंबर क्लिक कर देना है। आधार कार्ड नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है। वर्चुअल आईडी भी यहाँ पर आप डाल सकते हैं, बट यहाँ पर हमने आधार कार्ड नंबर सेलेक्ट किया है और यहाँ पर उसके बाद अपना आधार कार्ड नंबर आप डाल देंगे। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद आपको जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। बाद आपके आधार कार्ड में जो नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर आपके पास एक ओटीपी रिसीव होगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। देखिए लिखा हुआ है एंटर ओटीपी here, तो जो आपके रजिस्टर्ड नंबर पर ओटीपी आया है वो ओटीपी आप यहाँ पर डाल देंगे। और नीचे तीन चेक बॉक्स बने हुए हैं, उन चेक बॉक्स पर आपको टिक कर देना है और सिंपली उसके बाद आपको यहाँ पर ऑथेंटिकेशन पर क्लिक कर देना है। चलिए हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपका फॉर्म ओपन हो चुका है। बहुत सारी डिटेल्स यहाँ पर ऑलरेडी फिल हैं जो आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग फिल हैं और आपके आधार कार्ड के डेटाबेस से यहाँ पर ले लिया गया है, जैसे आपकी photo, applicant name, date of birth, father name, gender और उसके अलावा यहाँ पर कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर आपका प्रिंट हो चुका है आधार कार्ड के अकॉर्डिंग। उसके बाद आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए कुछ और भी डिटेल्स आपको फिल करनी है, जैसे आपको अपना RTO ऑफिस यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे हमारा जबलपुर RTO है, जो भी आपका नियर बाय RTO ऑफिस लगता है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ और डिटेल्स आपको फिल करना है, जैसे आपका क्वालिफिकेशन हो गया कि आपका क्वालिफिकेशन क्या है, ब्लड ग्रुप यहाँ से आपको अपना सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपसे कुछ और भी डिटेल्स ये मांग रहा है, जैसे आपका ईमेल आईडी हो गया, आपका कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर हो गया, कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर आपको अपना डाल देना है। एक इमरजेंसी मोबाइल नंबर आपसे यहाँ पर ये मांग रहा है, या अल्टरनेट आप मोबाइल नंबर यहाँ पर एक डाल सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पर देखिए दो आइडेंटिफिकेशन मार्क आपके पूछ रहा है, ये कोई भी आइडेंटिफिकेशन मार्क पहचान चिन्ह यहाँ पर आप डाल सकते हैं, जैसे तिल हो गया या कोई भी कटे फटे का निशान यहाँ पर आप डाल सकते हैं जो परमानेंट हो। कोई दो यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद स्क्रॉल करके यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपसे सब डिस्ट्रिक्ट पूछ रहा है और विलेज में रहते हैं आप या टाउन में रहते हैं तो वो सेलेक्ट करके यहाँ पर आपको अपना विलेज या टाउन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ देखिए नीचे पूछ रहा है duration of stay at present address, यहाँ पर आप कब से रह रहे हैं, ये एड्रेस जो आपने दिया हुआ है तो जब से आप रह रहे हैं उसका ईयर और यहाँ पर मंथ आप डाल दीजिए, कितने साल और कितने महीने से आप यहाँ पर रह रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है कि किस लाइसेंस के लिए आप अप्लाई अप्लाई कर रहे हैं, टू व्हीलर के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फोर व्हीलर के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो टू प्लस फोर के लिए आप यहाँ पर देखिए लाइट मोटर व्हीकल और फोर व्हीलर के लिए यहाँ पर आप motorcycle with gear non transport यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। बट अगर आप टू व्हीलर बस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको केवल लाइट मोटर व्हीकल ही सेलेक्ट करना है, non transport motorcycle with gear यहाँ पर आपको सेलेक्ट नहीं करना है। सेलेक्ट करने के बाद देखिए आपको राइट एरो पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर ये राइट साइड आपके लाइसेंस के ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे और भी ऑप्शन है जो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, और भी अगर आप अदर लाइसेंस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आपसे पूछ रहा है is the applicant train from driving school, क्या आपने ड्राइविंग स्कूल में ट्रेनिंग ली हुई है, ली हुई है तो यस करेंगे, नहीं तो उसको अनचेक कर देंगे। तो उसके बाद यहाँ पर देखिए फॉर्म वन पर हमने क्लिक किया है, तो ये फॉर्म वन यहाँ पर आपको फिल कर लेना है। इसमें आपको वैसे तो सभी ऑप्शन पर नो टिक करना है, केवल सेकेंड ऑप्शन पर आपको यस करना है। सबसे पहले ही आपसे पूछ रहा है क्या आपको कोई दौरे पड़ने की बीमारी है, तो यहाँ पर हमने नो टिक कर दिया है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन में आपसे पूछ रहा है कि आपकी आई साइट क्लियर है, तो यहाँ पर हमने यस कर दिया है। थर्ड ऑप्शन में आपसे पूछ रहा है कि आपने एक्सीडेंट में अपना हाथ या पैर खोया है। उसके बाद क्या आपको नाइट ब्लाइंडनेस है। उसके बाद अगला ऑप्शन ये आपसे बोल रहा है कि आप कम सुनाई देता है, तो यहाँ पर नो टिक कर दिया है। और लास्ट आपसे पूछ रहा है कि आपको कोई ऐसी बीमारी है जो आपकी ड्राइविंग पर अफेक्ट कर सकती है, तो यहाँ पर भी हमने नो टिक कर दिया है। उसके बाद देखिए नीचे यहाँ पर एक चेक बॉक्स दिख रहा है, इस चेक बॉक्स पर आपको टिक कर देना है।
टिक करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ ओके पर आप क्लिक कर देंगे तो देखिए हमारा फॉर्म वन यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है सबमिट। उसके बाद इस टैब को यहाँ से हम क्लोज़ कर देंगे। क्लोज़ करने के बाद देखिए ये आपसे नीचे पूछ रहा है फर्स्ट पॉइंट पर देखिए यहाँ पर क्या अपना आप अंगदान करना चाहते हैं, तो करना चाहते हैं तो टिक कर देंगे, नहीं तो इसको आप ब्लैंक छोड़ देंगे। उसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको इसको कैंसिल कर देना है, ये अंगदान के लिए है। कैंसिल करने के बाद आपको ओके बटन पर क्लिक करना है और फिर से ओके पर क्लिक करना है और आपका एप्लीकेशन ये वाला यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। में थोड़ा समय लग सकता है। उसके बाद जैसे ही आपका एप्लीकेशन देखिए यहाँ पर ये सबमिट हो चुका है। सबमिट होने के बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना। देखिए कॉन्ग्रेचुलेशन का आपके पास एक मैसेज आ गया है, उसको हमने ओके कर दिया है। उसके बाद यहाँ से आप अपना रिसिप्ट प्रिंट कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल कर कर आप आएंगे, देखिए यहाँ पर आप अपना प्रिंट एक्नॉलेजमेंट कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म जो आपका प्री फिल्ड है उसको यहाँ से आप प्रिंट करके रख सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट प्रिंट कर लेते हैं। इसको फ़िलहाल हम सेव कर लेते हैं यहाँ से। और उसके बाद यहाँ पर जो हमारा एप्लीकेशन फॉर्म प्री फिल्ड है इसको भी यहाँ से हम सेव कर लेते हैं। इसको आप सेव करके रखें क्योंकि अगर आपका आधार ऑथेंटिकेशन नहीं है तो फिर ये आपको RTO में सबमिट करने जाना होगा। बट यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आधार ऑथेंटिकेशन की, तो इसको आपको केवल यहाँ पर सेव करके रख लेना है और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा एप्लीकेशन यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। आप स्टेटस इसका चेक कर सकते हैं। केवल हमारा यहाँ पर देखिए लास्ट ऑप्शन फ़ी पेमेंट रह गया है, तो उसका यहाँ पर हम पेमेंट कर लेंगे। पेमेंट करने के लिए आपको देखिए यहाँ पर प्रोसीड बटन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद ये आपको पेमेंट पेज पर ले जाएगा। यहाँ पर आपको चार सौ चौबीस रुपये चौबीस पैसे का पेमेंट यहाँ पर आपको करना है और यहाँ पर एस बी आई ई पे का ऑप्शन है, इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। कैप्चा वैल्यू यहाँ पर आप डाल देंगे और पे नाउ पर क्लिक करेंगे। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद देखिए चेक बॉक्स पर टिक किया, सबमिट किया। अभी आपको यहाँ से पेमेंट पेज पर ले आया है। यहाँ पर आप debit card, net banking, Bhim UPI या क्रेडिट कार्ड से भी इसका पेमेंट आप कर सकते हैं। हम इसका पेमेंट नेट बैंकिंग के माध्यम से करने वाले हैं और एसबीआई के माध्यम से करने वाले हैं। फटाफट से इसको लॉगिन करके हम पेमेंट कर लेते हैं। फ़िलहाल मैंने पेमेंट प्रोसेस यहाँ पर स्किप कर दिया है। देखिए पेमेंट हमारे यहाँ पर डन हो चुका है। यहाँ पर इसका आप रिसिप्ट भी निकाल सकते हैं, क्लिक here for receipt. उसके बाद आपको अपने एप्लीकेशन पर क्लिक करना है, कैप्चा वैल्यू यहाँ पर आपको एंटर कर देनी है। उसके बाद प्रिंट रिसिप्ट पर आप क्लिक करेंगे और इसका भी रिसिप्ट आप सेव करके रख लेंगे जिसमें आपके पास ये आगे काम आए। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर आपको वापस से क्लिक करना है और ये आपको अगले पेज में ले आएगा। यहाँ पर देखिए आपका एप्लीकेशन नंबर डला हुआ है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको अपनी सेलेक्ट कर लेनी है।
डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ पर हम सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे और स्क्रॉल कर कर नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा एप्लीकेशन कम्प्लीटली सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है application is under processing at RTO level. इसके बाद आपको यहाँ पर एक छोटा सा टेस्ट देना होगा और उसको पास करना होगा, उसके बाद ही आप अपना Learning Licence डाउनलोड कर सकते हैं। तो वो टेस्ट आपको कैसे देना और उसको कैसे पास करना उस पर हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे और वो आप हमारे आप चैनल पर ही देख सकते हैं। तो उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।